कि आज पंजाब के मुख्य मंत्री सरदार भगवंत मान जी ने अपने हेल्थ मिनिस्टर को बर्खास्त कर दिया उसके खिलाफ केस दर्ज करके उने गिरफतार किया जा रहा है किसी को इस भ्रष्टाचार का पता नहीं था ना मीडिया को पता था ना विपक्ष को पता था किसी को नहीं पता था मान साब चाहते तो मंत्री से सेटिंग करके अपने लिए एक हिस्सा मांग सकते थे अब तक तो ऐसे ही होता था मान साब चाहते मामले को दबा सकते थे उन्होंने ऐसा नहीं किया उन्होंने खुद बखुद अपने मंत्री के खिलाफ एक्शन लिया भगवन्त हमें आपके उपर गर्व है, पूरे पंजाब को आपके उपर गर्व है, पूरे देश को आपके उपर गर्व है, 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी, तब मैंने भी अपने फूर्ड मिनिस्टर के खिलाफ ऐसे एक्शन लिया था, उसके भ्रिष्टाचार के सबूत मेरे पास आये थे, तब भी किसी को नहीं पता था, मैंने खुद बखुद उसके खिलाफ एक्शन लिया था, आम अदमी पार्टी कटर इमानदार पार्टी है, कटर इमानदार मतलब अगर हमारा अपना भी कोई चोरी करेगा, उसे छोड़ेंगे नि, उसे बक्षेंगे नि, अभी तक देखा गया कि सारी पार्टीओं में आपस में सेटिंग होती थी, अपनों को पकड़ना तो दूर, ये एक दूसरे के नेताओं के खिलाफ भी एक्शन नहीं करते थे, पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई पार्टी अपने खुद के लोगों के ब्रश्टाचार के खि बहुत खुश है, बहुत बहुत खुश है, उन्हें यकीन नहीं हो रहा कि कोई सरकार इतनी इमानदार भी हो सकती है क्या, कई लोगों की आखों में खुशी के आंसू है, और विपक्ष को समझ नहीं आ रहा कि क्या कहे, कैसे इसका विरूद करे, तो विपक्ष कहा रहा है, देखो देखो सरकार बनने के दो महिने में इनके लोगों ने भ्रष्टाचार करना शुरू कर दिया, ये सारी पार्टियां भ्रष्टाचार करती हैं, पहले दिन से ये लोगों को लूटना चालू कर देते हैं, रोज लूटते हैं, पर दुनिया के दुनिया के इतिहास में य पहली सरकार है जो पता लगते ही सक्स्त सक्त एक्षन लेती है चाहे गुना करने वाला अपना ही क्यों ना हो करप्शन देश के साथ गद्दारी है भारत माता के साथ गद्दारी है कुछ भी बरदाश्ट कर लेंगे लेकिन भारत माता के साथ गद्दारी बरदाश्ट नहीं करेंगे गर्दन कट जाएगी लेकिन देश के साथ गद्दारी कबूल नहीं है ना गद्दारी करेंगे ना कि इमांदारी के संसकार दिये हैं ये जो हमने किया है ये करने के लिए बहुत-बहुत हिम्मत चाहिए और हिम्मत हमें भगवान से मिलती है उपर वाले से मिलती है आज पूरे देश में सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्टी है जो कटड इमांदार सरकार दे सकती है कुछ लोग कहते हैं कि पर्टी और सरकार चलाने के लिए देखो जी थोड़ी तो corruption करनी पड़ती है थोड़ी तो गड़बड करनी पड़ती है आम अदमी party ने सावित कर दिया कि पर्टी और सरकार बिना फ्रश्टाचार के इमांदारी से भी चल सकती है, भारतिय राजनीती बहुत खराब हो गई है, बहुत बहुत दूशित हो गई है, भारतिय राजनीती में आम आदमी पार्टी एक नई शुरुवात है, इमांदारी और देश भक्ति की शुरुवात, एक सुनेरा भारत बनाने की शुरुवात भारत माता की जय, जय हंद।